प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। क्लास फोर्थ, सब्जेक्ट Urdu. आज परो अस मिट्टी का तेल। हाँ, अस परो मिट्टी के तेल के बारे में। वह अस गोडनेथ अत वर्ड वर्ड नापायद, नापायद, कौवा, पेट्रोल, मोमबत्तिया, सियाल। मोमबत्तिया, सियाल। नापायद गो मतलब गायब, कांह चीज़ गायब हाँ, तथ वनान नापायद। कौवा गो चश्मा, पेट्रोल गो पेट्रोल, मोमबत्तियाँ गई यम अस शमा ज़ालान शमा यथ वनो अस। सियाल गो काला, क्या सियाल गो काला। वह अस परुन मिट्टी के तेल, मिट्टी का तेल, अत मुतल्लिक परो अस मिट्टी का तेल। बच्चों, मैं मिट्टी का तेल हूँ। आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाऊंगा, गौर से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। जब इंसान को पता चला कि मैं ज़मीन की गहराई में छुपा हूँ तो मशीनों की मशीनों की मदद से उसने मुझे ऊपर खींचा। जिस जगह मैं ज़मीन के अंदर से निकाला जाता हूँ उसे मिट्टी के तेल का कुआँ या चश्मा कहा जाता है। चश्मे से निकालते वक्त मेरी सूरत सियाह गाढ़े मादे की होती है। फिर मुझे सफाई के मरहले से गुज़रना पड़ता है। सफाई घरों तक मुझे बड़ी बड़ी पाइपों के ज़रिए पहुंचाया जाता है। सफाई सफाई घरों में मुझे अच्छी तरह साफ़ किया जाता है। मेरा रंग खूब निखर जाता है। फिर मैं पेट्रोल कहा फिर मैं पेट्रोल कहलाता हूँ, जिससे तेज़ रफ्तार गाड़ियों, कारखाने और जहाज़ चलते हैं। जब पूरी तरह मेरी सफाई नहीं हो पाती तो मुझे लोग मिट्टी का तेल ही कहते हैं। तेल निखा तेल निकाले जाने के बाद मेरा जो मवाद बाकी रह जाता है वो काफ़ी गाढ़ा होता है। मेरी उस शक्ल को ग्रीस कहा जाता है। ग्रीस मशीनों के कुल पुर्ज़ों को चकना रखने के काम आता है। इसके बाद भी जो मवाद बाकी रहता है उसे तारकोल कहते हैं। आप जिन साफ़ सुथरी और साफ़ सुथरी और पुख्ता सड़कों पर पैदल चलते हैं या गाड़ियों में सफ़र करते हैं, उन पर तारकोल बिछा होता है। तारकोल को रेत और बाजरी बाजरी बहबरी के साथ मिलाकर सड़कों को तामीर के काम में लाया जाता है। वह वन बह तۄہہِ अमिक मतलब क्या गो। दपान बह छुस मेज तेल, क्या बह छुस मेज तेल, बह छुस तुह मेन कहानी बूझिव सा तुह गौर से, मतलब दिल लगित बूझिव मेन कहानी तुह बह क्या छुस। बह छुस पता इंसानस कि पता कि बह छुस ज़मीनस तल कह बह छुस ज़मीनस तल ज़ूरि कह, मगर मे हसा लूख मशीनों सत कड़ान। क्या मे लूख मशीनों सत कड़ान। मे तीलस मशीन के ज़रिए मे मशीन के मदद सत मे नबर कड़ान। हाँ, बह छुस ज़मीन किस तलमस तहस मज कह, बह छुस वारियाह गहराई मज जिस जगह मैं ज़मीन के अंदर से निकाला जाता हूँ, दपान यथ जाए मे कड़ान उसी मिट्टी के तेल का कुआँ या चश्मा। दपान तथ यम जाए मे कड़ान यथ वनान तथ कुआँ या छिस वनान चश्मा, या छिस वनान चश्मा। चश्मे से निकालते वक्त मेरी सूरत सियाल गाढ़े मादे की होती है। दपान यम सात हसा मे कड़ान मेन शक्ल कृही तमन हिश आसान, क्या कृही ژीं हिश आसान यम सात अत मेज तीलस कड़ान खूह मज। फिर मुझे सफाई के मरहले से गुजरना पड़ता है। पत मे मशीनों से सफाई करान। सफाई घरों तक मुझे बड़ी बड़ी पाइपों के ज़रिए पहुंचाया जाता है। दपान सफाई हसा मे बज बज पाइप मे लागान, पत किन मशीन लागान, मे हसा सफाई करान। यम सात हसा यह ज़मीन मज नेरान यह हसा वारियाह कृहुन आसान, वारियाह काला आसान। सफाई घरों में मुझे अच्छी तरह साफ़ किया जाता है। दपान मे हसा वारियाह साफ़ घरन मज निवान यमन, मतलब निवान मे हसा करान वारियाह साफ़। मेरा रंग खूब निखर जाता है। दपान म्योन रंग हसा वारियाह नेरान, असल रंग मे पत नेरान, बह छस आसान वारियाह कृहुन आसान। यह वनान कुस मिट्टी का तेल। फिर मैं पेट्रोल कहलाता हूँ। पत हसा मे पेट्रोल बनान। क्या येल्ल बह नेरान छुस साफ़ सुथरु पत हसा मे पेट्रोल बनान। क्या पेट्रोल बनान। जिससे तेज़ रफ्तार गाड़ियों, कारखाने और जहाज़ चलते हैं। दपान यम सत हसा कारखान चलान, गाड़ि चलान, जहाज़ चलान, हाँ बज बज गाड़ि जहाज़ वहाज़ चलान। म्यानि सत हसा येल्ल मे साफ़ करान, मे रंग नेरान, तथ पेट्रोल बनान। क्या मशीनों सत साफ़ करान, तथ बड़ो बड़ो पाइपो मज मे नेरन पेवान, तथ हसा वनान क्या पेट्रोल, हाँ यम सत गाड़ि वाड़ि पकान। जब पूरी तरह मेरी सफाई नहीं हो पाती तो मुझे लोग मिट्टी का तेल ही कहते हैं। दपान येल्ल नہٕ मेन सफाई आसान गमज कह, येल्ल बह तथ् रंगस मज छुस आसान, तेल हसा मे लूख वनान मिट्टी का तेल, मेज तेल वनान। तेल निकालने जाने के बाद मेरा जो मवाद बाकी रह जाता है, दपान तेल कड़ित युस हसा मवाद तल रोजान, वो काफ़ी गाढ़ा होता है। दपान सह हसा वारियाह मुट आसान, गाढ़ा गो मुट, सह हसा वारियाह मुट आसान। मेरी उस शक्ल को ग्रीस कहा जाता है। दपान तथ शक्ल मे वनान ग्रीस। क्या तथ शक्ल वनान युस सह कृहुन मवाद मुट रोजान, तथ हसा वनान ग्रीस। ग्रीस मशीनों के कुल पुर्जों को चकना रखने के काम आता है। दपान ग्रीस हसा लगान मशीनन यम त पुर्ज़ आसान साफ़ करनस लगान ग्रीस। हाँ उसके बाद भी जो मवाद बाकी रहता है, दपान तम वरٲے तہِ युस मवाद मे मज रोजान उसे तारकोल कहते हैं। तम पत युस रोजान तथ वनान तारकोल। क्या छिस वनान तारकोल। आप जिन साफ सुथरी और पुख्ता सड़कों पर पैदल चलते हैं या गाड़ियों में सफ़र करते हैं, उन पर तारकोल बिछाया होता है। दपान यपेर हसा तुम पकान साफ सुथरु सड़कन पे छो पकान, गाड़ियन मज छो पकान, ऐश छो करान, तथ हसा वनान सफ़र छो करान, पकान छो, तथ हसा वनान तिमन सड़कन हसा बिछٲیِتھ तारकोल। क्या तिमन सड़कन बिछٲیِتھ तारकोल, तथ वनान तारकोल युस बाकी मवाद मे बचान तारकोल को रेत और बाजरी बहबरी के साथ मिलाकर सड़कों को तामीर के काम में लाया जाता है। दपान तारकोलस सेक सत रलावान, क्या छिस रलावान, सेक तो बाजर रलावान, पत हसा यह सड़कन कम, मतलब सड़कन हज कम लागान अमि सत। अत मगर तारकोलस रलावान क्या बाजर तो बे रेत। हाँ पत हसा यह ज़रूरत। इसलिए कि आज पोर अस मिट्टी का तेल, सुबह पढ़ो अमि ब्रोंठ कुन।